नमस्कार दोस्तों वेलकम बैक टू माई चैनल और कुर्शेत्य अनुवस्टी के स्टूडेंट के लिए आज की अपडेट मैं लेकर आया हूँ और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक बात कहना चाहूँगा कि वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि आपकी ह पता है कि उन्वस्टी ने आपकी जो एक्जाम की डेट शीट है वो जारी कर दी है सभी ने वो डेट शीट देख ली होगी ठीक है लेकिन जो उन्वस्टी है उन्होंने अभी तक आपका जो एक्जाम का मोड होगा किस परकार से आपके एक्जाम कंड़क्ट करवाए जाए है मेरे को हर एक वीडियो पर कमेंट मिलता है कि हमारे एक्जाम का मोड क्या होगा तो मैं उनको हर एक बार यही कहता हूँ कि अभी तक कोई सडूल नहीं युनिवस्टी ने जारी किया ना ही कोई नोटिस जारी किया है आप सभी जो फरवरी में आपके एक्जाम होंगे ठीक है उनिवस्टी ने अभी तक कोई भी नहीं बताया कि आपके एक्जाम ओनलाइन होंगे या ओफलाइन होंगे मैं आपको पूरी अपडेट दिखाने वाला हूँ जो स्टूडेंट है उनकी सिर्फ यही खोलने के आदेस दिये थे लेकिन पंजाब इनवस्टी ने जो पंजाब इनवस्टी चंडीगड है उनोंने उस आदेस को भी मना कर दिया कि आभी जो क्रोना की situation है उसमें हम जो student है उनको एक साथ नहीं बुला सकते तो उन्होंने अपने जो जितने भी student है UG और PG के उनके February और March में जो exam है वो online conduct करवाने का निर्णे लिया है ये बहुती अच्छा निर्णे है पंजाब University का क्योंकि जो student है वो काफी खुस है कि उनके जो study है वो भी online हुई है और exam online होगे तो ये better है क्योंकि जो study online होती आप सभी को पता है उसमें कितना हम study कर पाते हैं कितना जो student है वो सीख पाता है ठीक है और जो student है पुर्षेत्य अन्वस्टी के वो काफी परेशान है ना तो वो इस कारण अपनी जो study है वो complete कर पाए है और ना ही उनका study में मन लगता है आप सभी को पता है मैं भी student हूँ मेरे को भी पता है कि जब तक ये confirm नहीं होता कि हमारे exam online होंगे offline होंगे ना तो study की जाती है और वैसे ही जो student है वो परेशान होता है ठीक है और उसमें stress बढ़ता है उसका tension होती है उसको लेकिन जो university है वो जो की तो बनी हुई है उन्होंने अभी तक कोई भी notification ही अभी तक नहीं जारी किया है और जो ये वीडियो है सिरफ आपके लिए बनाई गई है ताकि जो student है कुर्शित अउन्वरस्टी के उनकी help हो सके और ये अवाज जो है उन्वरस्टी तक पहुँच सके कोई teacher इस वीडियो को देख ले जादा है जादा share करिए ताकि हर एक जो teacher है या कोई भी university का department का कोई भी success वीडियो को देखे तो उसको लगे कि हाँ student परेशान है उनकी help की जाए तो आप वीडियो को share करिए ये आपकी tentative rate sheet है और इसमें दो बाते mention थी जो कि अब आपकी जो rate sheet आई है उसको हटा दिया गया है इस बात को ठीक है ये बात तो हर एक rate sheet में होती है कि अपना question paper चेक कर लिया जाए और जो ये आपकी tentative rate sheet थी इसमें आपका जो ये point है कि अपने जो handwriting है आपने उससे अप question paper attempt करना है otherwise आपको जो है UMC case हो जाएगा और ये बात हम इसको online exam के लिए मान कर चलते हैं कि online exam में ही ऐसी बात बोली जाती है ठीक है कि अपनी handwriting से आपको exam करना है लेकिन अब जो आपकी date sheet आई है उसमें इस बात को हटा दिया गया है ठीक है अब जो student है इसी बात को लेकर परेशान हो चुके है कि अब हमारे exam किस परकार से होंगे क्या हमारे exam online होंगे या offline होंगे जो student है वो परेशान हो चुके है यह अब आपकी new date sheet आई है जो आप हर एक date sheet देख सकते हों और जो notification है university की site पे वो अभी तक कोई भी notification university ने नहीं जारी किया है मैं आपको दिखा द नहीं आया जिसमें आपके exam के mode के बारे में लिखा हो ठीक है और साथी साथ आप सभी student से एक request है कि आप सभी जो student है अपनी study regular रखिए और कोई भी अफवा आती है उस पे ध्यान मत दीजे जब तक आपकी official site पे कोई भी information नहीं आती जब तक आप उसको सही नहीं मानिए नहीं भी आपके student group हैं उन से मिली है ठीक है उनको अपनी problem बताईए ताकि वो university में जाए कोई ग्यापन सोपा जाए ठीक है आपके लिए ये video बनाई है ताकि जो university परसासन है उस तक ये बाद पहुंच सके और आपके exam के mode को लेकर कोई notice जल्द से जल्द जारी किया जा सके और जो हमारी मांग है कि हमारे जो exam है वो online conduct करवाय जाए क्योंकि हमारी जो study है वो भी online हुई है और पंजाब university भी online exam करवा रही है तो हमारे जो kursheta university है उनके भी जो exam है वो online करवाने चाहिए ये ही student के लिए better होगा क्योंकि student ने जो study की है वो online की है और exam भी online होने तो वीडियो को शेर करिए ताकि हर एक स्टूडेंट तक एंफोर्मेशन पूंच सके और साथ ही हमारी यह कि यह मांग है कि उनिवर्स्टी जल से जल कोई नोटिस जारी करें ताकि जो स्टूडेंट है वो टाइम से अपनी स्टडी कर पाएं कि उनके एक्जाम ओनलाइन यह स्पष्ट किया जाए तो आप अपने जो स्टूडेंट ग्रूप हैं उनसे मिलिए उनसे कॉंटेक्ट कीजिए ताकि कोई ग्यापन सोपा जा सके धन्यावाद जहीं